जो लोग सच सुनने के बाद डीमोटिवेट हो जाते हैं उनके लिए वीडियो नहीं है। तो यार पंद्रह सौ डॉलर की टिकट आती है, टिकट कटाओ और अपनी होम कंट्री में जाओ, उसको कोई दिक्कत नहीं आने वाली जॉब ढूँढने में। काफी सारे लोगों का ना अभी तक नाइनटीन नाइनटीज वाला दिमाग चल रहा है। हाँ जी, तो यार अगस्त 2018 मतलब अप्रॉक्सीमेटली साढ़े पांच साल पहले एक person as an international student India से Canada आया था और Canada के अंदर अपने student टाइम पे उसने सारी की सारी चीजें की, एंजॉय भी किया, दोस्त वगैरह भी बनाए, अपना नेटवर्क एक्सपेंड किया, स्किल्स पे भी काम किया, घूमने फिरने भी गया, फीस भी अपनी निकाली, लोन वगैरह जो उतारना था वो हिसाब किताब भी काफ़ी बढ़िया किया, तो सारी चीज़ें बढ़िया रही। और लास्ट सेमेस्टर में मतलब पढ़ाई कंप्लीट होने से पहले ही उसको तीन जॉब ऑफर्स आ गए थे, उसमें से उसने एक फाइनलाइज किया और पढ़ाई के बाद अपनी जॉब करना स्टार्ट कर दिया। जॉब करने के एक साल बाद उसने अपनी पीआर अप्लाई की, फिर जब पीआर आ गई उसके बाद अपनी दूसरी जॉब में उसने स्विच किया और आज के टाइम पे हिसाब किताब बढ़िया चल रहा है, सिस्टम एकदम सेट है। जो मेरे चैनल को काफी टाइम से फॉलो करते हैं उनको पता होगा मैं किसकी बात कर रहा हूँ। लेकिन सेम टाइम पे सेम कॉलेज के अंदर सेम कोर्स करने के लिए एक और पर्सन Canada आया था, बहुत सारे सपने लेके, लेकिन student टाइम पे उसने बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस की और फिर पढ़ाई कंप्लीट होने के बाद उसको अपने फील्ड में तो जॉब मिली नहीं, मतलब कोई ढंग की जॉब नहीं मिली, एक नॉर्मल सी जॉब लेके वो कहीं और मूव हो गया क्योंकि पीआर वगैरह लेनी थी। और आज के टाइम भी वो वही जॉब कर रहा है। टाइम भी सेम था, कॉलेज भी सेम था और कोर्स भी सेम था, लेकिन डिफरेंस था माइंडसेट का। तो आज की इस वीडियो में उसी माइंडसेट के बारे में बात करूंगा। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज आप लोगों को बताना चाहता हूं कि जो लोग सच सुनने के बाद डीमोटिवेट हो जाते हैं उनके लिए वीडियो नहीं है। अब यार सबसे पहली चीज तो यही है कि आज के टाइम पे अगर मैं इंडिया में भीड़ में जाके एक पत्थर उछालूंगा ना तो डेफिनेटली एक ऐसे पर्सन पे जाके लगेगा जिसका कोई ना कोई रिश्तेदार या फिर स्कूल का फ्रेंड या फिर कॉलेज का फ्रेंड या फिर कोई ना कोई पड़ोसी या फिर कोई ना कोई नोन पर्सन किसी फॉरेन कंट्री में, जैसे कि यूएस, Canada, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, मतलब किसी ना किसी फॉरेन कंट्री में बैठा हुआ है, ठीक ठाक से एक गाड़ी ले रखी है, नॉर्मल सी लाइफ चल रही है, उसकी इंस्टाग्राम पे आप अच्छी अच्छी फोटोज देखते हो और आप जो जिसको पत्थर लगा है वो फोमो के अंदर जी रहा है कि भाई वो तो अमीर है, मैं गरीब हूँ, उसकी लाइफ बढ़िया है, पता नहीं वो क्या ही कर रहा है और मेरी लाइफ बिल्कुल ही घटिया है, मेरी तो लाइफ बिल्कुल बेकार ही चल रही है। तो उस फोमो की वजह से आपको भी होता है कि भाई मेरे को भी Canada, यूएस या फिर किसी फॉरेन कंट्री के अंदर जाना है। आप देखते हो कि सबसे आसान तरीका क्या है, student visa सबसे आसान तरीका है, महंगा है लेकिन सबसे ईजी तरीका है। तो उसकी वजह से आप कंसल्टेंट के पास जाते हो कि मेरे को किसी ना किसी तरीके से यूएस, Canada, न्यूजीलैंड के किसी ना किसी कोने में कोई भी कोर्स लेके मेरे को पहुंचा दो, क्योंकि भाई मेरा नोन पर्सन वहां पे जाके बैठा हुआ है और मेरे को लग रहा है कि मैं अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ मिस कर रहा हूँ, उसकी लाइफ बढ़िया चल रही है। तो कंसल्टेंट अपने प्रॉफिट के लिए आपको बिल्कुल घटिया सा एक कोर्स जहाँ पे उसकी सबसे ज़्यादा कमीशन बनती है, एक घटिया सा कॉलेज या फिर घटिया सी यूनिवर्सिटी, वहां पे आपको भेज देता है, वो लेके आप यहाँ पे आ जाते हो। फिर जब आप यहाँ पे आते हो आप देखते हो कि भाई पता नहीं क्या ही हो रहा है, मतलब उस कोर्स की कोई डिमांड ही नहीं है, उसकी कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है, उसमें कुछ सिखाया ही नहीं जा रहा। फिर पढ़ाई के बाद आप पछताते हो कि भाई मैंने ये क्या कर लिया अपने साथ। दस साल पहले इंडिया में जैसे इंजीनियरिंग का हाल था ना कि भाई पहले ट्वेल्थ कर लेते हैं फिर बीटेक करेंगे, बीटेक के बाद सोचेंगे अपनी लाइफ के अंदर क्या करना है। उसी टाइप से आज के टाइम पे क्या हो रखा है कि भी ट्वेल्थ कर लेते हैं या फिर ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं, फिर Canada जाएंगे, फिर Canada में जाके देखेंगे भी क्या करना। अगर आप एक ऐसे पर्सन हो ना जिसकी कोई प्लानिंग नहीं है, कोई विजन नहीं है, पता नहीं क्या करने के लिए Canada आ रहे हो, बस फोमो की वजह से Canada आ रहे हो, तो भाई आप यहाँ पे बहुत पछताने वाले हो, आपकी लाइफ बहुत ही बेकार होने वाली है, तो दिक्कत आएगी। तो प्लीज़ सोच समझ के Canada आओ, पहली चीज़ तो ये है। अब रोना मत कि भाई ऐसे बोल दिया क्या कर दिया, जो सच है तो सच। फिर दूसरी चीज़ ये है कि जब आप यहाँ Canada आओगे ना तो आपको बहुत सारे अलग अलग टाइप के लोग मिलेंगे, सबकी लाइफ अलग होने वाली है। किसी का फैमिली बैकग्राउंड बिल्कुल अलग होगा, किसी के पास पैसा बहुत होगा पीछे से, उसको कोई टेंशन ही नहीं है फीस निकालने की, लोन उतारने की। किसी की गर्लफ्रेंड है, वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ ही लगा रहता है, या फिर किसी का विजन अलग है, वो Canada कुछ और ही करने आया है। तो अगर आप अपने आप को दूसरे लोगों से कंपेयर करने में बैठ जाओगे ना तो भाई साहब आप कंपैरिजन में ही रह जाओगे, डिप्रेशन में आ जाओगे। मतलब जो आप कर सकते हो ना, जिस चीज़ के आप कैपेबल हो वो भी नहीं कर पाओगे, क्योंकि कंपैरिजन बहुत ही बुरी चीज़ होती है। दूसरा सिनेरियो ये आ जाता है कि अगर आप ऐसे लोगों के साथ रहना शुरू कर देते हो जो अपनी लाइफ में थोड़ी आगे बढ़ चुके हैं, जो वर्क परमिट पे आ चुके हैं या फिर जिनकी पीआर हो रखी है, उनकी लाइफ जीने का जो ढंग होगा ना वो बिल्कुल अलग होगा, उनके खर्चे करने का लेवल थोड़ा सा अलग होगा। जिस फेज से आप गुजर रहे हो वो ऑलरेडी उस फेज से गुजर चुके हैं। आप ये नहीं सोचोगे कि यार सबकी टाइमलाइन अलग होती है, आप देखोगे कि भाई उनकी लाइफ तो ऐसी है, वो तो ऐसे खर्चे करते हैं, उनकी इंजॉयमेंट तो ऐसे होती है, फिर आप उसी में रह जाओगे तो भाई साहब बहुत दिक्कत आ जाएगी। तो please do not compare yourself with anybody else. अब अगली चीज़ ये है कि ज़रूरी नहीं है कि जो कोर्स आपका फेवरेट यूट्यूबर या फिर इंस्टाग्रामर लेके Canada आया था और उसकी जॉब लग गई थी तो वही कोर्स आप भी लेके Canada आ जाओगे तो आपकी भी जॉब लग जाएगी। या फिर आपको कोई रैंडम रिलेटिव लाइक चाचे का लड़का, मामे का लड़का, या फिर कोई स्कूल का फ्रेंड या फिर कोई भी नोन पर्सन एक स्पेसिफिक कोर्स लेके किसी फॉरेन कंट्री में गया था, उसकी जॉब लग गई थी, हिसाब किताब बढ़िया हो गया था, तो आप भी वही कोर्स लेके चले जाओ फॉरेन कंट्री तो आपका भी हिसाब किताब बढ़िया हो जाएगा। यार ऐसा नहीं होता, पर्सन टू पर्सन चीज़ें डिपेंड करती होती हैं। तो आपको खुद से रिसर्च करनी पड़ेगी कि भी आपके लिए क्या चीज़ है। हर पर्सन का जो इंटरेस्ट होता है वो अलग होता है, हर पर्सन का माइंड अलग तरीके से काम करता होता है, जनरलाइजेशन नहीं होती है इन चीज़ों में। और जब आप यहाँ Canada आ जाओगे तो दस जगह से पता नहीं अलग अलग टाइप की आपको सजेशंस मिलेंगी, भाई इस सिटी में चले जाओ, इस प्रोविंस में चले जाओ, ये वाला काम मैं कर लेता हूँ, ये लाइसेंस ले लो, जॉब लग जाएगी। हर बंदा अपनी लाइफ के गोल्स के हिसाब से, अपनी लाइफ के एक्सपीरियंस के हिसाब से चीज़ें सजेस्ट करता है, उसको आपकी लाइफ के बारे में कुछ नहीं पता। इंस्टाग्राम पे भी सजेशन मिलती हैं, यूट्यूब पे भी मिलती हैं, रियल लाइफ में भी मिलेंगी। सुनो सबकी, लेकिन अपनी रिसर्च के हिसाब से आपको सारी की सारी चीज़ें करनी है, तो ये कहना चाहता हूँ। अब यार जब आप एज ए student Canada आओगे ना तो आपकी क्लास में, आपके फ्रेंड सर्कल में, आपकी पार्ट टाइम जॉब पे या फिर आपके घर पे बहुत सारे लोगों के साथ अलग अलग टॉपिक्स पे आपकी डिस्कशन होगी। और बहुत बार ऐसा होगा कि आपका जो माइंडसेट है, आपकी जो थिंकिंग है, वो मेजॉरिटी ऑफ द लोगों की थिंकिंग के साथ मैच नहीं करेगी, तो उस केस में लोग आपको जज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मेरे student टाइम पे मेरे से बहुत सारे लोग ये पूछते थे कि भाई तेरा पीआर लेने का क्या प्लान है, क्या प्लानिंग कर रहा है तू। मैं बोलता था कि पीआर लेने का मेरा कोई प्लान नहीं है, मेरी टॉप प्रायोरिटी है कि मेरे को अपने पसंद के फील्ड में एक बढ़िया कंपनी के अंदर जॉब करनी है और अपना करियर उसी में ग्रो करना है, और इसी के दौरान मेरी किसी ना किसी तरीके से पीआर ज़रूर हो जाएगी। या फिर पार्ट टाइम जॉब के बारे में बात होती थी कि भाई तू बीस घंटे क्यों नहीं करता, तू सिर्फ सोलह घंटे करता है, मतलब तू मेहनत नहीं करना चाहता Canada के अंदर। लोग इस तरीके से मेरे को जज करते थे।
मेरे को पता था कि मैं सही जगह पे मेहनत कर रहा हूँ। वो जो चार घंटे है ना, मैं अपने स्किल डेवलपमेंट में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, जो कि मेरे को बाद में फल देंगे, मतलब बेनिफिट मेरे को देंगे। तो सिंपली आपको लोगों की जजमेंट से डरने की जरूरत नहीं है। आपका जो पाथ है, आपकी जो सोच है, वो सामने वाले बंदे को कभी भी समझ नहीं आने वाली। किसी को समझाने की जरूरत नहीं है कि भाई मैं ये करना चाहता हूँ, वो करना चाहता हूँ, मेरा माइंड ये कहता है। जो आप करना चाहते हो वो करो, किसी से आपको अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है। अगर लोगों को खुश करने पे आगे ना कि भाई मैं ऐसी बात बोल देता हूँ कि सामने वाला बंदा खुश हो जाए, तो भाई इसी चीज़ में लगे रह जाओगे, अपनी लाइफ में आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो प्लीज़ लोगों का अप्रूवल लेना या फिर लोगों को इंप्रेस करना, उस चीज़ को छोड़ दो, बहुत बेकार चीज़ होती है। अब यार मेरे को Canada में रहते हुए अप्रॉक्सीमेटली साढ़े पाँच साल हो चुके हैं। मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ मिला हूँ, बहुत सारे लोगों के साथ मिला हूँ। काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार उन्नीस में या टू थाउजेंड सेवनटीन में Canada आए थे और मान लेते हैं कि वो एक प्रोविंस मतलब Ontario के अंदर आए थे अपनी पढ़ाई करने के लिए या फिर पीआर लेके, आज तक वो Ontario से बाहर ही नहीं गए हैं, उन्होंने Canada को एक्सप्लोर किया ही नहीं है। मतलब यार थोड़ा सा टाइम निकाल के, थोड़े से पैसे इन्वेस्ट करके, सौ डेढ़ सौ डॉलर की फ्लाइट टिकट आ जाती है राउंड ट्रिप फ्लेयर की, सस्ती वाली बजट एयरलाइंस, तो भाई थोड़ा Canada को एक्सप्लोर करो। British Columbia, Alberta, Saskatchewan, Manitoba, New Brunswick, Quebec जाओ, नोवा स्कॉशिया जाओ, थोड़ा सा देखो। कभी कभी क्या होता है कि जिस जगह पे हम रह रहे होते हैं, परेशान हो रहे होते हैं कि मेरे को Ontario पसंद नहीं है, मेरे को सस्कैचवान, मैनिटोबा पसंद नहीं है, हम उसको उसी को Canada मान लेते हैं कि भाई यही Canada है। भाई Canada बहुत बड़ा है, जहाँ पे आप पढ़ने के लिए आए हो उसी को Canada मानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भाई साहब Canada बहुत बड़ा है, बहुत सारे कल्चर है, बहुत सारा अलग अलग टाइप का लाइफस्टाइल है। तो प्लीज़ थोड़ा सा एक्सप्लोर करो, उससे आपका दिमाग भी खुलेगा और हिसाब किताब थोड़ा सा बढ़िया हो। अब यार आज के टाइम पे ऐसे बहुत सारे लोग Canada आते हैं, उनका रीज़न क्या था Canada आने का उनको भी नहीं पता, लेकिन चौबीस घंटे में से अगर वो आठ घंटे सोते हैं ना, तो रिमेनिंग जो सोलह घंटे हैं वो यही कंप्लेंट करते रहते हैं कि भाई ये दिक्कत है, वो दिक्कत है, Canada में ये प्रॉब्लम है, Canada में वो प्रॉब्लम, मतलब हर वक्त कंप्लेंट ही करते रहते हैं। लेकिन वो उनको सीखना कुछ नहीं है, उनको अपने आप को ग्रो भी नहीं करना, ना ही उनको खाना बनाना आता है, ना ही उनको कोई स्किल पे काम करना है जिससे उनकी जॉब लगेगी, लेकिन उनको कंप्लेंट अच्छे से करनी आती है कि भाई ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। भाई प्रॉब्लम हर एक कंट्री के अंदर होती है। इंडिया में भी कुछ अच्छी चीज़ें हैं, कुछ बुरी चीज़ें हैं, Canada के अंदर भी कुछ अच्छी चीज़ें हैं, कुछ बुरी चीज़ें हैं, हर एक कंट्री में कोई ना कोई प्रॉब्लम है। अब ये रोते ही रहोगे तो कुछ नहीं होने वाला। बहुत सारी चीज़ें होती है जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती हैं। इन्फ्लेशन हमारे कंट्रोल में नहीं है। इंटरेस्ट रेट अगर पाँच परसेंट, छः परसेंट, चार परसेंट जो भी चल रहा है, जो चल रहा है वो आपके कंट्रोल में नहीं है। आलू की बोरी एक किलो की अगर मान लेते हैं छः डॉलर की वॉलमार्ट के अंदर मिल रही है, तो वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। छः डॉलर की है तो है। आपको वर्क अराउंड करना है कि किस तरीके से आप अपनी इनकम को इंक्रीज कर सकते हो। कोई साइड हसल, कोई अच्छी जॉब, अपने स्किल्स पे काम करो ताकि आप अपनी जॉब स्विच कर पाओ, सर्टिफिकेशंस, लाइसेंसेस ये लेने की कोशिश करो, मतलब जो आपके कंट्रोल में है वो लेने की कोशिश करो। अगर उससे भी नहीं होता तो यार पंद्रह सौ डॉलर की टिकट आती है, टिकट कटाओ और अपनी होम कंट्री में जाओ, वहाँ पे तो सारी चीज़ें बढ़िया हैं, फैमिली भी है हमारी, वहाँ पे जॉब जॉब किसी ना किसी तरीके से मिल ही जाएगी। और भाई अपनी कंट्री है तो उसका स्वाद अलग ही होता है। अगर रोने से जॉब मिल जाती है या फिर सारी चीज़ें अफोर्डेबल हो जाती हैं तो मेरे को बता दो, मैं भी रो लेता हूँ या फिर कंप्लेंट कर लेता हूँ, भाई ये दिक्कत है वो दिक्कत है, मे बी गवर्नमेंट आ जाए या फिर जस्टिन ट्रूडो भाई साहब आके कहें ओ आप कंप्लेंट कर रहे हो, आपको तो मैं इतने रुपए दे देता हूँ ताकि आप सारी चीज़ें अफोर्ड कर पाओ या फिर आपके लिए सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। अब यार काफ़ी सारे लोगों का ना अभी तक नाइनटीन नाइन्टीज़ वाला दिमाग चल रहा है, उनसे पूछना कि भी चलो ठीक है Canada के अंदर आप अपनी पढ़ाई कर रहे हो, लेकिन पढ़ाई के बाद आपको करना क्या है। तो काफ़ी सारे लोग ये कहते हैं कि मेरे को पढ़ाई के बाद एक सर्टिफिकेशन लेनी है, उसके बाद बैंक के अंदर नौकरी करनी है।
चलो ठीक है यार, आप बैंक में जॉब करना चाहते हो, लेकिन कौन से डिपार्टमेंट में? दस डिपार्टमेंट होते हैं बैंक के अंदर, किस फील्ड में काम करना चाहते हो? कुछ लोग कहते हैं मार्केटिंग का कोर्स कर रहा हूँ तो मेरे को मार्केटिंग की जॉब करनी है। यार कौन सी स्पेशलाइजेशन? मार्केटिंग दस तरीके की होती है। कुछ लोग कहते हैं सॉफ्टवेयर डेवलपर बनना है, यार किस टाइप का सॉफ्टवेयर डेवलपर बनना है? Mobile app developer, computer application बनानी है, कौन से प्लेटफॉर्म पे काम करना है, कौन सी स्पेशलाइजेशन है? अकाउंट्स में जाना है, भाई टैक्सेशन करना चाहते हो, ऑडिटिंग करना चाहते हो, फाइनेंस में जाना है, फाइनेंस में भी चार पांच तरीके के फील्ड होते हैं, क्या करना चाहते हो? मतलब ये क्लैरिटी नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि यार स्पेशलाइजेशन का ज़माना है, जो बंदा स्पेशलाइज्ड है एक पर्टिकुलर नीश के अंदर, उसको कोई दिक्कत नहीं आने वाली जॉब ढूंढने में। लेकिन अगर आप एक जेनरिक सा कोई काम कर रहे हो, कोई फील्ड चूज करके बैठे हो कि मेरे को सॉफ्टवेयर डेवलपर बनना है, मार्केटिंग में जाना है या फिर अकाउंट्स के अंदर जाना है, तो यार आपको दिक्कत आने वाली है। जब स्पेशलाइजेशन होती है ना, लिंक्डइन पे जाओ, दिखेगा आपको पंद्रह एप्लीकेंट्स, दस एप्लीकेंट्स। लेकिन जब आप किसी जेनरिक फील्ड में देखते हो मार्केटिंग, मार्केटिंग एसोसिएट या फिर सॉफ्टवेयर डेवलपर, उसमें होता है दो सौ एप्लीकेंट, ढाई सौ एप्लीकेंट, तो आप देख सकते हो किस तरीके से आप स्टैंड आउट करोगे। और जो भी आप नीश के अंदर हो उसमें इतनी महारत हासिल कर लो कि अगर आप फेस ऑफ भी हो जाए ना किसी के साथ कि भाई कॉम्पिटिशन है, आप उसको पछाड़ के रख दो। तो इस तरीके से अपने आप को आपने स्पेशलाइज करना है एक पर्टिकुलर नीश के अंदर, देखना जॉब मिलने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। और एक और चीज़ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि यार काफ़ी सारे लोगों को मैंने देखा है कि भाई वो हर वक्त अपने करियर में ही डूबे रहते हैं या फिर हर वक्त पैसा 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 ही करते रहते हैं। अगर दिन में चौबीस घंटे हैं, आठ घंटे अगर वो सोते हैं तो सपने में पैसा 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 करते रहते हैं, और जब जाग रहे होते हैं रिमेनिंग सोलह घंटे करियर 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 पैसा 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 करते रहते हैं। मैं मानता हूँ यार पैसा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पैसा अगर भगवान नहीं है तो भगवान से कम भी नहीं है, लेकिन स्टिल करियर के बाहर भी दुनिया होती है, पैसों के बाहर भी दुनिया होती है। यार बाहर निकलो, दोस्त दोस्त बनाओ, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थोड़ा बनाओ, घूमो फिरो, थोड़े से आप खुलोगे, दुनिया देखोगे, स्ट्रीट स्मार्ट ऐसे ही बनोगे। ये मैं बहुत ही धक्के खा के सीखा हूँ। तो प्लीज़ बाहर निकलो, लोगों से बातचीत करो। हर वक्त अपने फ़ोन में मत डूबे रहोगे भी रील देख लूँ, लैपटॉप चला लूँ, वीडियोस देख लूँ, नहीं, घर से बाहर निकलो, लोगों से बातचीत करो, तभी आप थोड़े से कॉन्फिडेंट होगे और दुनियादारी के बारे में सीखोगे। बाकी अगर आपका CRS Score नहीं बन रहा है और आप ये जानना चाहते हो कि कैसे आप उसको इंक्रीज कर सकते हो, तो लेफ्ट वाली वीडियो जाके चेकआउट करो। और टैक्स का सीजन आ चुका है, अगर अपना रिफंड आप इंक्रीज करना चाहते हो तो राइट वाली वीडियो चेकआउट करो। बाकी अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो please like share and subscribe, and as always stay healthy and keep hustling, और थोड़ा बाहर निकलो और दुनिया देखो।